नमस्कार, knockingnews.com में आपका स्वागत है। आज डॉक्टर kk agarwal नहीं रहे। हम सब जानते हैं कि डॉक्टर kk agarwal की समाज में क्या अहमियत थी और जो लोग नहीं जानते थे उन्होंने आज श्रद्धांजलि देने वालों के ज़रिए ये पढ़ लिया होगा। ऐसे डॉक्टर kk agarwal जो लगातार, आप सोचिए 10 करोड़ लोग उनके वीडियो देख चुके थे, वो लगातार एक अवेयरनेस का अभियान चलाए हुए थे। जिस दिन वो अस्पताल जा रहे थे उस दिन उन्होंने लोगों को अवेयर किया। उनकी नाक में ऑक्सीजन लगी हुई थी और वो कह रहे थे शो मस्ट गो ऑन। ऐसे डॉक्टर kk agarwal जिन्होंने कोरोना से लोगों को बचाने के लिए दिन रात एक कर रखा था, लगातार लाइव करते रहते थे, लगातार गाइड करते रहते थे, जैसे ही कोई नई इन्फॉर्मेशन आती थी लोगों को देते थे। सबसे बड़ी बात यह थी कि वैक्सीन को लेकर उनके अंदर कोई अंधविश्वास नहीं था। वो साफ साफ कहते थे, जब भी कोई वैक्सीन के बाद का इवेंट होता था, कोई दुर्घटना होती थी वैक्सीन से जुड़ी हुई, किसी व्यक्ति का वैक्सीन के बाद निधन होता था, वो ज़रूर और ज़रूर आके अपने चैनल पे उसके बारे में बताते थे और वैक्सीन को लेकर लोगों को जागरूक करते थे। वो बताते थे कि वैक्सीन के दुष्प्रभाव अगर हो रहे हैं और उनसे बचना है तो कैसे बचना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। उनका अभियान बुलंदी पर था। इस देश में बहुत सारे लोगों की गलतफहमियां उन्होंने दूर की, बहुत सारे लोगों को बताया कि वैक्सीन जो है वो एकदम रामबाण नहीं है, कहीं 19-20 भी उससे हो सकता है, उसके बाद में हो सकता है। इन सारी जानकारियों के बाद डॉक्टर kk agarwal को खुद दो दो वैक्सीन के बाद कोरोना हो जाना, बहुत गंभीर कोरोना हो जाना और उसके बाद उनका जो है वो निधन हो जाना बड़े भारी अलार्म खड़े करता है। मुझे लगता है कि अब डॉक्टर kk agarwal को सुनना और उनकी बातों को सुनना और ज़्यादा अहम हो गया है। शायद वो हमको सावधान कर रहे थे, अब हमको और सावधान हो जाना है और हमको बहुत सोच समझकर और उस जिम्मेदारी के साथ, उस प्रोटोकॉल के साथ जिसके साथ वो कहते थे, उसके साथ ही वैक्सीन के रास्ते पर आगे बढ़ना है। हमको ये देख लेना है कि हमारी स्थिति क्या वैक्सीन को झेलने लायक है या नहीं है। चलिए डॉक्टर kk agarwal को हम सुनते हैं।
33 people died in Norway. The Florida-based physician died 16 days after getting the first shot. The wife says he was not suffering from any immune disorder. Yes, there is a death. Now we have to find out vaccine related है या non-vaccine related है. Postmortem has been done. The time will tell us. Idiopathic thrombocytopenic purpura, यानी कि immune related purpura, immune dysregulation से आपके प्लेटलेट काउंट सडनली कम हो गए और आपको हेमरेज हो जाता है। इस केस में ब्रेन हेमरेज हुआ। More than 10 deaths in India have taken place after the vaccination. When the government says not linked to vaccination means no anaphylaxis.
But in any way, these deaths have happened in Karnataka, UP, Rajasthan, Andhra Pradesh, Telangana, Haryana, Odisha, between the age group of 25 and 56. So they were not elderly or frail. Men and women both are involved. And deaths have happened between 24 hours and 5 days. Gujarat के अंदर में आज एक सैनिटेशन वर्कर की डेथ हुई hours after getting a vaccine. And Telangana में 55-year old worker died after 10 days. So from 24 hours, यानी कि day 1 to day 10th, more than 10 people have died. Exact number we will do in a second video. And they have been now listed at AEFI events, but not linked to the vaccine. देखिए, जब भी आपको वैक्सीन लगेगा, माइल्ड थ्रोम्बो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगी, जैसे वायरस में होती है। वहाँ पे आपको पल्मोनरी कोविड हो रहा है, यहाँ पे आपको मसल का कोविड हो रहा है। इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स दोनों में होगी। और अगर आपको इम्पेंडिंग अंदर हार्ट ब्लॉकेजेस हैं तो आपको हार्ट अटैक प्रेसिपिटेट हो सकता है। जो लोग हार्ट पेशेंट्स हैं, I can tell you what I am following with them. मेरे पेशेंट्स जो हार्ट के पेशेंट्स हैं, जिनको ब्लॉकेजेस हैं, जिनको मैं सोच सकता हूं कि आगे जाके हार्ट अटैक हो सकता है, मैं उनका CRP कराता हूं। अगर CRP ज़्यादा है तो statin dose, aspirin, statin and colchicine के कवर में I get them vaccinated. That's what I give even in an impending heart attack. A news from Times Now, which says man dies day after taking the Covishield vaccine. 46-year-old Mahipal Singh, immediately after taking the vaccine, according to the media report, began feeling uneasy. And then in Moradabad, he was taken to a district hospital. He died a day after. Hello everybody, greetings from Heart Care Foundation of India. मैं हूं डॉक्टर kk agarwal. Norway में वैक्सीन के बाद में जो 75 साल से ऊपर वाले लोगों की डेथ्स हैं वो अब 33 हो गई हैं। पहले 22 थी, फिर 29 हुई, अब 33 हो गई हैं। सारे एल्डरली थे, सारे फ्रेल थे, कोमॉर्बिड कंडीशंस थे, इसका मतलब है अंडरलाइंग इम्यूनो इन्फ्लेमेशन था। फ्रेल की डेफिनेशन यही है, जो 5 बार अपने आप नहीं उठ सकता कुर्सी से बिना सपोर्ट के, वो फ्रेल है। ये सारे लोग जो बिस्तर पे हैं, इनकी pro inflammatory and pro coagulative state होती है।
इसका मतलब है वैक्सीन इंड्यूस्ड इन्फ्लेमेशन, वो भी ये सहन नहीं कर पाए। यानी कि वो सारे लोग अपने आप से पूछो कि अगर मेरे को वैक्सीन मिला और हल्का सा मेरे को इन्फ्लेमेशन हुआ, remember vaccine is a protein, protein is a spike protein of the same virus, ये भी मेरी बॉडी में जाके वैसी ही रिएक्शन करेगा जैसे कोरोना करता है। यानी कि मेरे को इन्फ्लेमेशन करेगा, साइटोकाइन रिस्पॉन्स करेगा, CRP बढ़ाएगा, मेरा लिम्फोसिटिक रिस्पॉन्स करेगा। अगर मैं उसको सहन नहीं कर सकता तो फिर मेरे को डेंजर रहता है। सो 33 डेथ्स। नॉर्मली नॉर्वे का कहना है कि हमारे यहाँ पे वीकली डेथ्स भी बहुत ज़्यादा होती हैं, हम ये कह नहीं सकते कि ये नॉर्मल डेथ है या वैक्सीन इंड्यूस्ड डेथ है, but be aware that vaccine will cause some degree of inflammation and you be ready to tackle that. दो डेथ्स के बारे में बात करेंगे जो कि खबरों में आ रही है, और वो कहते हैं कि उनकी डेथ वैक्सीनेशन से हुई है। आइए देखते हैं एक एक करके, फिर उसको एनालाइज करेंगे। ये मिंट की खबर है। 91 year old patient in Switzerland, she was given a vaccine. She was suffering from several diseases, and they said this is a coincidence. The 91-year-old woman with multiple diseases, and just days after she received the vaccine, she died. Just 5 days after she received the vaccine, and they said it was a coincidence. और अगर हम इसकी लास्ट खबर को पढ़ें, लास्ट को, the two companies are also stressed in a statement that serious adverse events, including deaths that are unrelated to the vaccine, are unfortunately likely to occur at a similar rate as they would in general population of elderly and at risk individuals who are currently being prioritized for vaccination. Media में बहुत कम छपा है, लेकिन सब जगह पे, हर जगह पे इसी का डिस्कशन है। What can be the reason? What can be the reason? One of the reason is सारे 80 प्लस थे, सारे नर्सिंग होम्स थे, नर्सिंग होम्स में एडमिटेड थे, that means residential nursing homes जो कहलाते हैं, सबको फाइजर का वैक्सीन मिला। 13 of the 23 people who died have symptoms of mRNA vaccines such as diarrhea, nausea, fever, and Meanwhile, Pfizer has now gone to temporarily reducing the vaccine supply in Europe following the concern raised by the death in Norway. सबको 30,000 लोगों को लगा और 23 की death, which is equivalent to 1:1,000, which is very high. Now Norway ने कहा है कि जिन लोगों को 80 साल से ज़्यादा है उनको हम फाइजर वैक्सीन नहीं लगाएंगे। अगर हम हिंदू की ये न्यूज़ पढ़ें तो हिंदू की न्यूज़ ये कहती है, India has reported 22 deaths so far following vaccination, though none of these have been attributable to vaccine allergy, the health ministry said in a briefing on Friday. The eldest being a 77-year-old man from Agra, Uttar Pradesh, who died in past 24 hours, 7 days following the vaccination. The patient died of cardiogenic shock with pre-existing diabetes. So basically, answer is what? 22 deaths, जो हमें एक भी डेथ नहीं चाहिए। याद रखिए, अगर आपको कोई अंदरूनी बीमारी है और वो कंट्रोल नहीं है तो कंट्रोल करो। डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, अस्थमा है, कोई भी बीमारी आपको है, अनकंट्रोल्ड है तो कंट्रोल करो वैक्सीनेशन से पहले। और अगर कंट्रोल्ड है तो देखो फुली तरह कंट्रोल है कि नहीं है। यानी कि अगर आप प्रो इन्फ्लेमेटरी या प्रो थ्रोम्बोटिक या प्रोन टू एलर्जी हो तो अपने डॉक्टर से बात करो, क्या मेरे को प्री मेडिकेशन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। हम नहीं चाहते पूरे इंडिया में कोई भी सडन डेथ, अनएक्सपेक्टेड डेथ हो। अभी अभी जारी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से क्लैरिफिकेशन, इंडिया में 4 डेथ्स हुई हैं आफ्टर कोरोना 19। पहला नागाराजू 43 ईयर इन बल्लरी डिस्ट्रिक्ट, 16 तारीख को वैक्सीन लगा, 17 तारीख को उसको उसके बाद में 2 दिन तक उसने काम किया, तीसरे दिन उसको चेस्ट पेन हुआ, हार्ट अटैक से उसकी मृत्यु हुई। वो डायबिटिक था, ब्लड प्रेशर था। दूसरा 42 year old health care worker from Kuntala PSC in Telangana, 19 तारीख को उसको वैक्सीन मिला 11:30 बजे, अगले दिन सवेरे 5:30 बजे उसको हार्ट अटैक हुआ और 20 तारीख को उसकी मृत्यु हो गई। महिपाल सिंह जिसको वैक्सीन लगा था 16 तारीख को, 17 तारीख को उसको ब्रेथलेसनेस, चेस्ट पेन आई, हार्ट अटैक हुआ, उसको अंडरलाइंग कार्डियोमायोपैथी थी and he died of pneumonia. And the fourth one is Shimoga में एक फिजिशियन, ऑर्थोपेडिशियन, जो कि कर्नाटका शिवामोगा जगह के अंदर में था, उसका 58 ईयर ओल्ड फिजिशियन, उसको ब्लड प्रेशर था, उसको डायबिटीज़ थी, उसको भी वैक्सीन लगने के बाद में उसका बाईपास भी हो चुका था, he was extremely diabetic, 2013 से उसको हार्ट की बीमारी थी, उसको भी वैक्सीन लगने के बाद में हार्ट अटैक हुआ और उसकी मृत्यु हो गई। मंडे को उसको वैक्सीन लगा, वेडनेसडे को उसकी मृत्यु हो गई। क्या है ये? लोग डरे हुए हैं, डरने की बात नहीं है। नंबर 1, विंटर में हार्ट अटैक ज़्यादा होते हैं। नंबर 2, इस वक्त में बिल्कुल एक्सट्रीम डिग्री ऑफ विंटर है, सो विंटर में अर्ली मॉर्निंग हार्ट अटैक होने की संभावना ज़्यादा होती है। नंबर 2, वैक्सीन रिएक्टोजेनिक तो होंगे। अगर आप अपने ऑनगोइंग हार्ट अटैक को मिस करोगे वो गलत है। अगर आप एस्पिरिन बंद कर दोगे, क्लोपिडोग्रिल बंद कर दोगे, अगर आप हार्ट के पेशेंट्स हैं, डायबिटिक के पेशेंट्स हैं, ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हैं, हार्ट फेलियर के पेशेंट्स हैं, याद रखिए अगर आपको ब्लड थिनर मिल रहे हैं तो बंद नहीं करना वैक्सीनेशन में जाने के लिए। और अगर आप 6 मिनट में 200 मीटर नहीं चल सकते तो अपने डॉक्टर से बात करिए कि मैं वैक्सीनेशन को लूँ तो कैसे लूँ। अगर आप बिल्कुल फिट हैं और 6 मिनट में 500 मीटर चल सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। 1,48,266 people have been vaccinated so far, with 2 deaths after the vaccine. Now the question comes is, what are these 2 deaths? One in Moradabad and Uttar Pradesh, and one in Ballari in Karnataka. Both of them are between 40 and 50. Both of them died of a cardiac arrest. The one in Uttar Pradesh, the postmortem showed the heart was enlarged and there were clots in the heart. There were also pus in the lungs. And the Karnataka one, the report is available. The report is yet to be available. This is also a sudden death because of a cardiac problem. अच्छी खबर नहीं है, एक फाइनल ईयर MBBS के स्टूडेंट की फर्स्ट वैक्सीन लगने के बाद में डेथ हो गई है। आइए देखते हैं केस क्या है, समझने की कोशिश करते हैं, फिर भी घबराना नहीं है, लेकिन फैमिली के साथ में हमें अफसोस करना ही पड़ेगा। I am reading India Today. The final year MBBS student dies of COVID-19 और उसके साथ साथ 9 अदर स्टूडेंट्स भी पॉजिटिव आए। The student had taken the first dose of COVID-19, लेकिन उसको सेकेंड डोज अभी नहीं मिले थी। उसके साथ में जो जो कांटेक्ट में आए सब पॉजिटिव हो गए। The 23-year old, 23 year जिसमें mortality very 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 low होती है, फ्रॉम पटना, इसने 22 दिन पहले वैक्सीन लिया था। First shot of vaccine in the last week of February. The vaccine, he died on Monday. He was a resident of a particular village.
ये हॉस्टल में रहता था जहां और बच्चे भी थे। उसे खांसी और कोल्ड हुआ 24 फरवरी को। After he got his RT-PCR done, following the test, he went to Begusarai. On Sunday, his COVID 19 report came, which was positive. <coughs> On Monday, he died. The government has retaliated that until नहीं, ये हम यहाँ पे ये नहीं बोलेंगे कि क्या रीजन है। क्वेश्चन है कि वैक्सीन के बाद में दोबारा कोविड हुआ और डेथ हुई। अभी तक हम लोग मेडिकली ये बोलते हैं कि वैक्सीन के बाद में आदमी कोविड से नहीं मरेगा, but that is basically after the second dose of 15 days. आपने देखा होगा अनिल विज जी, हरियाणा के हेल्थ मिनिस्टर, उनको भी फर्स्ट डोज लगने के बाद जब कोविड हुआ था तो उनको भी सारी काफ़ी तकलीफें झेलनी पड़ी थी। सो याद रखिए, जब तक आपकी सेकंड डोज ना लग जाए और 2 हफ्ते ना हो जाएं, आपको पूरा प्रोटेक्शन नहीं मिला है। आज अमेरिका ने भी ये कहा है कि पहली डोज की रिलायबिलिटी नहीं है कि कितनी एंटीबॉडीज देगी। Hello everybody, greetings from Heart Care Foundation of India. मैं हूं डॉक्टर kk agarwal. अगर आप वैक्सीनेशन के लिए जा रहे हैं तो ये चेकलिस्ट जो मैं आपको दिखा रहा हूं, इसको आप स्क्रीनशॉट लेके रख ले अपने पास में। किसी की जान बच जाएगी, किसी का डर निकल जाएगा, किसी की कॉम्प्लिकेशंस होने बच जाएंगे। सबसे पहले अपने आप से पूछो, वैक्सीन के दौरान मेरे को वैसोवेगल तो नहीं होगा? यानी कि कभी भी आपने ऐसे देखा है, आप अस्पताल में गए हैं, एक पर्टिकुलर स्मेल से, एक पर्टिकुलर बैठने में आपको एकदम चक्कर आके, कोई शॉकिंग न्यूज़ सुनने से, ब्लड को देखने से, ब्लड सैंपल को विड्रॉ करते हुए आपको एकदम से चक्कर आ जाते हैं और आप गिर जाते हो, इसे वैसोवेगल बोलते हैं। अगर आपको वैसोवेगल की हिस्ट्री है तो लेट के इंजेक्शन को लगवाएं उसके साथ में, एंड स्टे हाइड्रेटेड। इंजेक्शन को लेट के लगवाएं और पानी की कमी ना होने दें। दूसरा सवाल अपने आप से पूछेंगे कि मेरे को एलर्जी तो नहीं हो जाएगी। अगर आपको खाने में, पीने में, इंजेक्शन में, डेयरी की, दवाइयों की, वैक्सीन की, किसी की भी एलर्जी है तो अपने डॉक्टर से बोलिए कि मेरे को एलर्जी है, मेरे को मेरा रिस्क कम करे। हो सकता है वो आपका ईओसिनोफिल काउंट कराए, हो सकता है वो आपका IgE level करे, और आप अपने वैक्सीनेटर को बोल सकते हो मेरा स्क्रैच टेस्ट करे, या जैसे पेनिसिलिन का टेस्ट करते हैं वैसे ही इंट्राडर्मल टेस्ट करे। अगर आपके सारे नेगेटिव हैं टेस्ट तो आप वैक्सीन के लिए जा सकते हैं, और अपने आप को प्री लोड कर लीजिए एंटी एलर्जिक दवाइयों से।
जिसे मॉन्टेलुकास्ट बोलते हैं, जिसे H1 H2 blocker बोलते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो एलर्जी हो भी जाएगी तो आपको इमीडिएटली पहले से ही आपने प्रिवेंटिव दवाई ले ली। तीसरा सवाल पूछिए डॉक्टर से कि मेरे को वहां जाके वैक्सीन इतना ज्यादा रिएक्ट तो नहीं करेगा कि मेरे को इम्यून इन्फ्लेमेशन हो जाएगा, जिस कारण से मेरा हार्ट अटैक प्रेसिपिटेट हो जाएगा, या मेरी क्लॉटिंग प्रेसिपिटेट हो जाएगी, या मेरा थ्रोम्बोसिस पैरालिसिस प्रोटेक्ट हो जाएगा मेरा, या मेरे को बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड फीवर आ जाएगा 101 102। आप अपना बेसलाइन CRP check करिए। अगर CRP less than 1 है नो प्रॉब्लम। अगर आपका बेसलाइन CRP 1 से ज़्यादा है, याद रखिए आपको CRP बढ़ेगा, 30% ज़्यादा बढ़ सकता है, IL-6 भी बढ़ेगा, IL-1 beta भी बढ़ेगा, लिम्फोसाइट्स भी आपके कम होंगे वैक्सीन के बाद में। उस सिचुएशन में डॉक्टर से पूछिए कि मेरे को colchicine, statin, aspirin plus minus mefenamic acid, यानी कि आपको प्री लोड कर दे स्टैटिन से, एस्पिरिन से और कॉल्चिसिन से on the day of vaccination. और अगर आपका CRP 1 से ज़्यादा है इन एनी वे, अगर आपको हाई रिस्क है, हार्ट की तकलीफ है, ब्लॉकेजेस हैं, तो वैसे ही आपको स्टैटिन, एस्पिरिन एंड कॉल्चिसिन की ज़रूरत है। वो आपको प्री लोड कर दें और फिर आपको वैक्सीनेशन के लिए भेजें। और लास्ट सवाल डॉक्टर से पूछिए कि अगर मेरे को बुखार हुआ, अगर मेरे को एंजाइटी हुई, या मेरे को एलर्जिक रिएक्शन हुआ, या वेसोवेगल हुआ, जो मेरी पल्स बढ़ जाएगी, उस बढ़ी हुई पल्स से मेरे को हार्ट अटैक तो नहीं हो जाएगा, मेरे को एंजाइना तो नहीं हो जाएगा। अगर डॉक्टर बोलता है हाँ, तो डॉक्टर से बोलिए मुझे इवाब्राडीन या बीटा ब्लॉकर से प्री लोड कर दे। सो आज के डेट में अगर आप वैक्सीन लगवाने जा रहे हैं, इस स्लाइड को प्रिंट शॉट लेके रख लें, ये आपको हेल्प करेगा to convert a contraindication into an indication and to remove your fear. Remember, everybody needs a vaccine, there is no contraindication. आज Confederation of Medical Association of Asia and Oceania एवं Heart Care Foundation of India की मीटिंग में ये पास हुआ कि अगर आपकी उम्र कोई भी है, लेकिन आपको कोमॉर्बिडिटी है या आप हाई रिस्क में हैं, मोटे हैं, स्नोर कर रहे हैं, अनकंट्रोल्ड ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, कोलेस्ट्रॉल है, फैटी लिवर है, कोई भी आपको कोमॉर्बिड या हाई रिस्क इंडिविजुअल है, और अगर आपको कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है, आपको ऐसा माना जा रहा है कि आपके अंदर में कोई भी आर्टरी में ब्लॉकेज है, सस्पेक्टेड हो, साइलेंट हो, एविडेंट हो, कंफर्म्ड हो, कहीं पर भी ब्लॉकेजेस हैं, Consider low dose 75 milligram aspirin before, during and after COVID, before, during and after COVID vaccine. कहने का मतलब है नॉर्मली अगर आपको कंफर्म वैस्कुलर ब्लॉकेजेस हैं तो 75 मिलीग्राम एस्पिरिन तो दी ही जाती है, लेकिन आज की डेट में हम कह रहे हैं इवन सस्पेक्टेड, क्योंकि साइलेंट हार्ट डिसीज में अगर साइलेंट इन्फ्लेमेशन है तो फिर क्लॉट्स बन सकते हैं आर्टरीज में and you can get a heart attack. इसकी एक कोरोलरी है जो डॉक्टर kk Covid protocol में है कि high risk people and comorbid people का मतलब है जिनको लो ग्रेड साइलेंट इन्फ्लेमेशन है, यानी कि जिनका CRP more than 1 है। नमस्कार। Thank you. <clears throat> There is no more deaths in as far as Norway is concerned. It ended up with 29 deaths, but we saw one 40-year-old male dying in Moradabad yesterday. He was a ward boy. He received Covishield, and 24 hours later, he had a sudden death. Postmortem is being done. So there are a couple of things we see from the media reports. One is that every vaccine death will end up into a postmortem, because it will be called as a, to correlate whether it is vaccine induced or not. So every death after the vaccine at the moment will be considered as a death under evaluation. So therefore, it will end up into a postmortem. All 29 deaths in Norway have gone into postmortem. Similarly, the deaths in India has gone into a postmortem.
उम्मीद करते हैं कि डॉक्टर kk agarwal ने जो कुछ हमसे कहा, उनके जाने के बाद भी वो जिंदा रहेगा और हमारी मदद करता रहेगा, हमारा मार्गदर्शन करता रहेगा। kk agarwal का जाना मेरे लिए निजी क्षति भी है और समाज के लिए तो बहुत ही बड़ा नुकसान है। उम्मीद करते हैं कि उनको जो है, जैसा उन्होंने खुद कहा है कि उनके जाने के बाद शोक ना मनाया जाए, बल्कि लोग एक बेहतर तरीके से उनके जाने के और उनको विदा करें, तो सब लोग उसी तरह विदा करेंगे और ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। नमस्कार, जय हिंद।